गुड मॉनिंग स्टूडेंट्स वेल्कम टू ओनलाइन क्लास एंड गॉइंग टू टीच यू हिंदी ग्रामर यह स्टूडेंट्स कल हमने हिंदी ग्रामर का ट्वैल लेसन किया था अनेक सब्दों के लिए एक सब्द तो उसके मैंने फाइव सब्द के आपको करवा दिये दो शिक से हमारा लालच करनेवाला लालची तो हमें पता लग गया ना कि जुछ लालच करनेवाला अनेक सब्दिय वे इसमें लेकिन अगर हम लालची बोलेगे तो उसे भी हमें पता चल जाएगा कि लालची कौन होता है लालच करने वाला जिसके आने की तिथी निश्चित नया हो कुन होता है वो अतिथी कुन होता है अतिथी जिसके हमें आने का पता ही नहीं होता एक मतलब अचानक आ जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं अतिथी जो चित्र बनाता हो चित्रकार मास में एक बार होने वाला मासिक जिसके हरिद्य में दया हो दयालू जो पड़ा लिखाने हो अनपड दूसरों का उपकार करने वाला प्रोब कारी यह स्टुडेंट्स तो हम 12 ही करेंगे तो इसको हम दुबारा करते हैं रीड लालच करने वाला लालची जिसके आने कीती थी निश्चित नहा हो अती थी जो चित्र बनाता हो चित्रकार मास में एक बार होने वाला मासिक जिसके हरिद्य में दया हो दयालू जो पड़ा लिखाने हो अनपड दूसरों का उपकार करने वाला प्रोब कारी यह स्टुडेंट्स तो यह 6 से 12 तक वाक्या आप अपनी नोटबुक में अच्छे से रफ नोटबुक में राइट करेंगे और इनको अच्छे से लर्न करेंगे आज के लिए इतना ही थैंक्यू और हैवा नाश दे